असलम अरखम डियर विवर्स मैं हूँ वखीद वजीर वेलकम टू माई योट्यूब चैनल तो इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं रोल आप जेबरेलियस इन जोवनेलटी तो पेले हम जोवनेलटी को लेते हैं के जोवनेलेटी का मत अब क्या हैं देखो एक होता है immature plant आवे एक होता है mech hipp mustache यह जो immature plant होता है यह flowers प्रोडीवस करने के काबिल नहीं होता इसका जो focus होता है वो सेरफ on vegetable growth पर होता है यहनि stem, leaves and roots पर यह जो mature plant होता है यह flowers produce करने के काबिल होता है तो हर प्लांट पहले immature स्टेज से गुजरता है तो immaturity in plant is called juvenility immature plant जीस phase में होता है उसको immature phase आर विजिटेटिव phase आर जोविनायल phase कहा जाता है मेचिवर प्लांट जीस से फेज में होता है उसको मेचिवर phase आर रिप्रोडक्टिव phase आर एड़र्ट होट कहा जाता है तो जेब्रेलीन हर्मोन जोविनेलिटी को दोनों डारेक्शन में रेगुलेट कर सकती है किस तरह मैं एक्जामपल देता हूँ जेब्रेलीन हर्मोन हेडेरा हीलेक्स प्लांट को मेचिवर प्लांट से जोविनायला स्टेट में रिवर्ड करती है जिसको रिजोविनेशन कहा जाता है रिजोविनेशना यानि हेडेरा हीलेक्स प्लांट जब मेचिवर स्टेट में होता है तो ये फ्लावर्जा प्रोडीव्स करने के काबिल होता है जाहिर सी बात है मेचिवर स्टेट में होता है जब हेडेरा हीलेक्स प्लांट की रिवर्ड हो जाती है इस तरह जब्रेलीन हर्मोन इन्टो जब्रेनाइल स्टेट तो हेडेरा हीलेक्स प्लांट में फ्लावर्जा प्रोडीव्स करने की एबिलेटी खतम हो जाती है इस तरह जिब्रेलीन हर्मोन कोनिफर्ज प्लांट को जोविनाइल फेज से रिप्रोड़क्टिव फेज में तरनवर्ट करती हैं जिसको जोविनाइल टू एडल्ट ट्रांजिशन कहा जाता है या मैचियूरेशन कहा जाता है यह जो कोनिफर्ज है यह जब जोविनाइल फेज में होते हैं इमेचियूर फेज में होते हैं तो यह फ्लावर्ज प्रोड्यूस करने के काबिल नहीं होते हैं यानि इमेचिवर प्लांट को मेचिवर प्लांट में कनवर्ट कर सकती है और आप मेचिवर प्लांट को इमेचिवर प्लांट में रिवर्ट कर सकती है तो ये ता रोल आफ जेबरेलीन इन जोवेनलिटी I hope आप लोगों को वेडियो अच्छी लगी होगी Thank you